ओके स्टूडेंट्स, देखिए ये है आपका let's try 6, chapter 3, let's try 6। इसमें क्या कह रहा है वो आपसे, ये कह रहा है find LCM using factorisation method, prime factorisation method या फैक्टराइजेशन मेथड। तो कैसे करते हैं, ये एक मैंने एग्जाम्पल लिया है, आपकी बुक से नहीं है, ये एक एग्जाम्पल है, आपने फेयर नोटबुक में करना है इसको। 18 एंड 20, तो देखो 18 पहले क्या करेंगे, इसके प्राइम फैक्टर बनाएंगे हम। तो 18 के प्राइम फैक्टर मैंने बनाए, किससे जाएगा 2, 2 नाइन ज़ा 18, फिर 3 से 3 थ्री ज़ा 9, फिर 3 से 3 वन ज़ा 3, ये 18 के प्राइम फैक्टर आ गए। अब आपने सेम 20 के बनाने हैं, तो 20 के बनाए मैंने, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा five, two into two into five, ये इसके प्राइम फैक्टर आ गए 20 के। अब देखो LCM निकालने के लिए क्या करते हैं हम, जो एक प्राइम फैक्टर आया ना, किसी भी एक प्राइम फैक्टर को, एक नंबर के प्राइम फैक्टर को पूरा लिख लो। जैसे ये two into three into three था, मैंने इसको सारे को उठा के यहाँ पे लिख लिया, देखो two into three into three, इतना हो गया। अब इससे मैच करो दूसरे वाले में, जैसे देखो इसको लिख लिया ना आपने, अब इसको भूल जाओ, अब इससे मैच करवाओ। यहाँ से ये 2 था, 2 आ गया, ये एक 2 बच गया, तो मैंने क्या किया, इस 2 से भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें क्या है 5, तो यहाँ पे 5 इससे मैच करेंगे, तो मैंने क्या लिखा, इसको 5 को यहाँ लिखा है। मतलब जो चीज़ आपकी इससे मैच होके बची हुई है उसको लिखना है। HCF में तो हम क्या लिखते थे, जो कॉमन होता था वो लिखते थे, लेकिन इसमें क्या करना है, जो चीज़ बच गई है, कॉमन नहीं है, उस चीज़ को आपने इसमें इन्वॉल्व करना है, ठीक है। ये 5 मैंने मैच किया, जैसे यहाँ से देखो किया तो ये 5 हमने यहाँ लिखा, तो इस तरह से ये आएगा। ये एक 2 बच गया था तो इस 2 को मैंने लिखा, ठीक है। तो इसकी मल्टीप्लाई की आपकी कितना आ गया, 180 आ गया, ये आपका आंसर आएगा इसका, ठीक है। LCM की फुल फॉर्म होती है least common multiple, क्या बोलते हैं इसको, least common multiple, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हम्म, अब आपकी बुक से रिलेटेड क्वेश्चन है ये, फर्स्ट का ए पार्ट है, 16, 24, 40। तो पहले 16 के प्राइम फैक्टर बनाए मैंने, देखो 2 से गया, 2 8 जा 16, फिर 2 से हुआ 2 4 जा 8, फिर 2 से 2 2 जा 4 और फिर 2 1 जा 2। तो ये इसके फैक्टर्स आ गए, 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, ये सारे फैक्टर्स आ गए इसके। अब इसके बाद क्या करना है आपने, 24 के बनाने हैं। 24, 24 के जब हम बनाएंगे तो देखो 2 से किया, कितना आया भाई आपका ये 12, फिर 2 से किया कितना आया 6, फिर हमने 2 से किया 2 3 जा 6, फिर इसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री। ये देखो two into two into two into three, ये इसके फैक्टर आ गए। फिर मैंने फोर्टी के बनाए तो टू से ट्वेंटी, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा five, two into two into two into five, ये इसका आ गया। अब जैसा कि मैंने पहले बताया था आपको, एक को लिख लेंगे हम, तो मैं इस सारे को लिख लेता हूँ two into two into two into two. देखो ये रहा LCM में two into two into two into two हो गया। अब इससे मैच करेंगे, देखो ये टू आ गया, ये टू ये भी आ गया, ये टू ये भी आ गया। अब क्या नहीं आ रहा है इसमें से, थ्री, तो मैंने इस थ्री को इसके साथ लिख दिया, ठीक है। अब इससे मैच कराओ, ये टू आ गया, ये टू ये भी आ गया, ये टू ये भी आ गया, क्या नहीं आया, फाइव, तो इस फाइव को भी इसके साथ लिखना है। और अब इन सब की मल्टीप्लाई कर लेंगे हम, कितना आ जाएगा, two forty. That means LCM कितना आ गया, टू फोर्टी। फर्स्ट का ए पार्ट ये था आपका। अब चलते हैं फर्स्ट के बी पार्ट पे। टू हंड्रेड सेवन और one hundred thirty eight. Two hundred seven का किया, देखो पहले किस पे जाएगा, थ्री से जाएगा, तो थ्री से किया, थ्री सिक्स जा एटीन और टू बचा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, सिक्सटी नाइन आ गया। फिर थ्री से किया, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी थ्री वन ज़ा twenty three, that means three into three into twenty three, ये इसके प्राइम फैक्टर आ गए। वन थर्टी एट का किया मैंने टू से, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू नाइन ज़ा एटीन, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेंटी थ्री वन ज़ा twenty three, two into three into twenty three, ये इसके प्राइम फैक्टर आ गए। अब एक प्राइम फैक्टर लिखना होता है पूरा, three into three into twenty three, इसको उठा के मैंने सारे को लिख लिया एज it is. इससे मैच करवाया तो देखो मैच करेंगे जब थ्री भी मैच हो रहा है मेरा, ट्वेंटी थ्री भी मैच हो रहा है, क्या मैच नहीं हुआ, टू, तो इस टू से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जब मैंने इन सब की मल्टीप्लाई की तो कितना आया, फोर हंड्रेड फोर्टीन, ये आपका LCM आ गया, ठीक है। सी पार्ट पे चलते हैं, one twenty, one fifty, one thirty five. One twenty के प्राइम फैक्टर बनाएंगे, ये आपको इस, आराम से आते हैं, इजीली आप बना सकते हैं। टू सिक्सटी पे ये गया, फिर टू से किया थर्टी, फिर टू से किया फिफ्टीन, फिर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा five, that means two into two into two into three into five, ये वन ट्वेंटी के आ गए आपके फैक्टर्स। अब चलते हैं वन फिफ्टी की तरफ। वन फिफ्टी के करेंगे फैक्टर्स, तो टू पे दिया ये सेवेंटी फाइव आ गया, फिर थ्री से किया ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव वन ज़ा five, that means two into three into five into five. अब वन थर्टी फाइव के करेंगे तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिर थ्री से किया फिफ्टीन आ गया, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव। ये फैक्टराइजेशन आप इजीली कर सकते हैं, आपको आते हैं ये बताए हुए पहले। Three into three into three into five, ये फैक्टर आ गए। अब जो पहला आया था सबसे पहला, उसको मैंने लिख लिया two into two into two into three into five.
ठीक है, ये मेरा फर्स्ट फैक्टर आया था। अब इससे मैच करेंगे, देखो फाइव, ये फाइव तो आ गया, लेकिन अब जो ये फाइव बचा इसको यहाँ लिखना पड़ेगा। टू मेरा मिल गया, मिल गया टू, थ्री हो गया, थ्री भी मिल गया, ये फाइव हो गया मेरा, लिख दिया मैंने दो बार। अब इससे मैच करेंगे, थ्री आया हुआ है, ये थ्री नहीं आया तो इसको लिखो, फिर अगला थ्री ये लिखो, ये फाइव मैच हो गया, मिल गया, तो इसको नहीं लिखेंगे। ठीक है, that means LCM कितना आया, इन सब की मल्टीप्लाई कर लेंगे, फाइव फोर्टी आपका LCM आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आंसर है। अब आता है सेकंड। सेकंड में भी सेम वही क्वेश्चंस हैं, तीन पार्ट हैं, तीनों पार्ट्स आपने करने हैं, सेम जो अभी ऊपर मेथड कराया है इसी मेथड से। क्या है सेकंड का ए, ये do yourself आपने करना है, आंसर के लिए आप मैच कर सकते हैं, इसका आंसर आएगा एट फोर्टी। बी पार्ट ये भी आपने करना है, इसका आंसर आएगा one four four zero. C part ये भी आपने करना है, इसका आंसर आएगा टू ज़ीरो फोर ज़ीरो। ठीक है, सॉल्व यूजिंग अबव मेथड, जो आपने ऊपर अभी ये क्वेश्चंस किए हैं फर्स्ट पार्ट के प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड के, सेम उसी तरह से आपने इनको सॉल्व करना है। ठीक है, अब बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। Find LCM using division method. देखो ये तो डिवीजन मेथड तो आप पहले से ही करते आ रहे हैं, थर्ड फोर्थ फिफ्थ से ही चलता आ रहा है। डिवीजन मेथड कैसे फाइंड होता है LCM का, कि इस तरह से इनको इकट्ठा लिख लेते हैं, टेन फिफ्टीन ट्वेंटी है ना, इकट्ठा लिख लिया, टू से किया टू फाइव ज़ा टेन, फिफ्टीन एज it is, क्योंकि ये टू के टेबल में नहीं आता, फिर टू टेन ज़ा ट्वेंटी। अब इनमें से यदि एक नंबर, कोई भी एक नंबर भी यदि टू से जा रहा है ना, तो आपने उसी से करना है, ऐसा मत कर देना कि थ्री से दे दें या फाइव से दे दें, नहीं, टू से फाइव नहीं जा रहा तो एज it is, fifteen नहीं जा रहा तो एज it is, लेकिन टेन जा रहा है, देखो टू फाइव ज़ा टेन। अब आप देखने से सोचेंगे कि यार इसको सीधा फाइव से दे देते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, लेकिन नहीं, वो मेथड गलत हो जाएगा। अभी इसमें एक नंबर ऐसा है जो थ्री से जा रहा है, तो पहले थ्री से देना है आपने, सिस्टमेटिक वे से चलना है। आप ऐसा नहीं कर सकते पहले फाइव से देके फिर थ्री से, नहीं, टू से चल रहा है फिर थ्री से फिर फाइव से, सिस्टमेटिक वे में होना चाहिए। अब ये थ्री से किया तो मैंने फाइव एज it is हुआ, फिर ये थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव एज it is, ये नहीं जाएगा। अब देखो फाइव से करना है, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव। अब इनको लिख लेना है two into two into three into five, multiply कर देंगे sixty answer. That means LCM कितना आ गया आपका, सिक्सटी आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है seventy, one hundred ten, one fifty, same process चलेगी इसमें भी, टू से जाएगा पहले, थर्टी फाइव आया, वन हंड्रेड टेन को टू से डिवाइड किया फिफ्टी फाइव आया, वन फिफ्टी को टू से डिवाइड किया सेवेंटी फाइव आया। अब ये थ्री से जाएंगे, देखो थ्री से किया थर्टी फाइव नहीं जाएगा, फिफ्टी फाइव भी नहीं जाएगा, लेकिन सेवेंटी फाइव जा रहा है, ट्वेंटी फाइव आ गया। अब फाइव से जाएंगे, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव इलेवन जा फिफ्टी फाइव एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब फाइव से five seven as it is हुआ, इलेवन एज it is हुआ, फाइव वन जा फाइव, फिर सेवन से सेवन वन जा seven, eleven as it is और वन। अब इलेवन से ये आ गया। ठीक है, अब हमने इन सबको लिख लेना है, two into three into five into five into seven into eleven, ये मैंने लिखा, ये आपका आंसर आ गया वन वन फाइव फाइव ज़ीरो। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
थ्री का बी पार्ट ये आपने करना है, सेम जो ऊपर बताए गए मेथड है उनसे, do your self. इसका आंसर आएगा आपका 150, ठीक है। थर्ड का सी पार्ट भी आपने करना है, इसका आंसर आएगा 360। अब हमारे पास फोर्थ क्वेश्चन आ जाता है। देखो क्वेश्चन आप अपनी बुक से लिख सकते हैं, राइट डाउन कर सकते हैं। The product of solution में मैं आपको बता देता हूँ क्या कह रहा है। We have product of LCM and HCF. LCM and HCF का जो प्रोडक्ट है वो कितना गिवन है मेरे पास, 80। फर्स्ट नंबर कितना गिवन है, 20। तो मुझे सेकंड नंबर चाहिए। सेकंड नंबर कैसे आएगा, product of HCF and LCM upon first number. तो product of HCM and LCM कितना दिया हुआ है, 80, और फर्स्ट नंबर है 20, तो 80 अपॉन 20, 24 ज़ा 80। सेकंड नंबर कितना आ गया आपका, 4 आ गया। ये आपका आंसर आएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है, फोर्थ का। फिफ्थ पे बढ़ते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन बुक से आप राइट डाउन करेंगे और Solution में देखो क्या दिया हुआ है हमारे पास। We have product of two numbers. इसमें मेरे पास दो नंबर की प्रोडक्ट गिवन है, कितनी गिवन है, 192, और HCF गिवन है, कितना है HCF, 4। मुझे क्या फाइंड करना है, LCM फाइंड करना है। तो LCM का क्या फार्मूला होता है, product of two numbers upon HCF। Product of two number कितनी है, 192 अपॉन 4, 4 से कैंसिल किया इसको, four, forty eight. That means LCM मेरा कितना आ गया, 48 आ गया। ये मेरा आंसर है, ठीक है। इस तरह से करना है आपने। सिक्स्थ क्वेश्चन है, सिक्स्थ में क्या गिवन है मेरे पास, HCF गिवन है, HCF of two number ये 6 है, LCM है 36, फर्स्ट नंबर है 18। तो सेकंड नंबर कैसे निकलेगा, आपको फार्मूले पता होने चाहिए, HCF into LCM upon first number. देखो HCF कितना था 6, LCM कितना था 36, फर्स्ट नंबर कितना है अपॉन 18, 18 टू जा 36, 6 टू जा 12, that means आपका सेकंड नंबर कितना आ गया 12। ये आपका आंसर आएगा, ठीक है। अब कुछ स्टैंडर्डाइज्ड फार्मूले हैं मेरे पास, ये स्टैंडर्ड फार्मूले हैं आपके, ये आप यहाँ से लिख सकते हैं अपनी फेयर नोटबुक में, राइट डाउन करने हैं आपने। क्या है ये, LCM फाइंड करने का फार्मूला होता है first number into second number upon HCF। HCF find करने का होता है first number into second number upon LCM। ये आपको मिलेंगे, कोई भी तीन चीज़ें आपको दे देगा, एक चीज़ वो फाइंड करा लेगा। फर्स्ट नंबर निकालना हो तो HCF into LCM upon second number, second number निकालना हो तो HCF into LCM upon first number. LCM का ये भी फार्मूला होता है, कई बार आप कंफ्यूज ना हो इसलिए मैंने लिख दिया है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर। हालांकि बात वही है first number into second number, लेकिन एग्जाम में कई बार वो क्या करता है फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर ना देके सीधा लिख देता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए है product of two number upon HCF, ये भी आप लगा सकते हैं। HCF में product of two number upon LCM, ये आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी एक्सरसाइज थी, कंप्लीट हो गई है, आप सभी ने अच्छे से कंप्लीट करनी है। I hope कि आप सबको समझ आ गई होगी। ओके।